होली हमेशा खास होती है फिर वो चाहे बॉलीवुड हो या फिर हो हमारी भोजपुरिया इंडस्री जी हां हम बात करने वाले हैं इस बार के होली पर क्या होगा खास और कौन सी कौन सी फिल्में रिलीज हो रही है होली पर आए जानिये हमारे साथ तो आपको बता दे कि भोजपुरिय की अब तक सबसे बड़ी और महंगी बजट के फिल्में इसी होली पर रिलीज हो रही है दिनेज लाल याद और निरहुआ की शेरे हिंदुस्तान और पवन सिंग की क्रेक फाइटर ये दोनों फिल्में एक ही दिन रिलीज होंगी और होगी भोजपुरिया बॉक्स ओफिस पर काटे की टकर जी हाँ एक तरफ दिनेज लाल याद और निरहुआ के फैंस शेरे हिंदुस्तान का वेट करेंगे दूसरी तरफ पवन सिंग यारे की पावर स्टार पवन सिंग के फैंस क्रेक फाइटर का इंतिजार करेंगे कि भोजपुरी इंडस्री की दो बड़ी फिल्मों का जो की आते ही धमाल मचाने को तयार हैं तो चलिए जान लेते हैं फिल्म के बारे में थोड़ा बहुत वैसे क्रेक फाइटर की शूटिंग लगातार तीन महीने से चल रही है और उसकी फिल्म लगातार तीन महीने से पावन सिंग कर रहे हैं पावन सिंग की माने तो यह फिल्म भोजपुरी इंडस्री की अब तक की सबसे बड़ी और लार्ज स्केल पे बन रही फिल्म है और इसे देखने के बाद कोई भी ये नहीं कहेगा कि ये भोजपुरिया फिल्म है सभी को देखने के बाद ये लगेगा कि ये कोई बहुत बड़ी बजट की हिंडी मूवी है खेर ये बात है क्रेक फाइडर की अब आईए शेरे हिंदुस्तान की बात करते हैं दिनेज की माने तो उनकी ये फिल्म काफी बहतरीन है और इस फिल्म में काफी अच्छे इफेक्ट यूज किये गए है इसके पोस्टर जब से रिलीज हुए है तब से ही दर्शुकों के बीच एक बस क्रियेट किये हो ये फिल्म दिनेज लालयाद और निरहुआ के लिए हिट होना काफी इंपोर्टन है क्योंकि इससे पहले निरहुआ चेरल लंडन ने बॉक्स ओफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखाया है और अगर ये फिल्म रिलीज होती है और ये बंपर ओपनिंग के साथ रिलीज होती है तो दिनेज लालयाद और निरहुआ के लिए ये साल काफी बहतरीन बीतने वाला है क्योंकि अगर एक फिल्म आपकी हिट हो जाती है तो दर्शुगों को आप में अच्छा खासा इंट्रेस्ट होता है आपकी अगली फिल्म को देखने के लिए तो आपको है किस फिल्म का बेसबरी से इंतिजार हमें हमारे कमेंड बॉक्स में लिखके जरूर बताईएगा कम्यूटी में जाकर और हम भी आपी की तरह इंतिजार कर रहे हैं इन दोनों बहतरी इन फिल्मों का भूच पोच पूरी की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं